नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की इस वीडियो हम सॉल्व करने वाले हैं practice set को, जो कि सभी विषयों का एक मिक्सचर है। ठीक है, इसमें सारे विषय आपके शामिल है जो कि ncl में पूछे जाते हैं। सो इस practice set को आप ज़रूर सॉल्व कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके इस practice set में कितने अंक आए। ठीक है, और दोस्तों आप लोगों से एक अपील भी है कि यदि आप practice set को सॉल्व करते हैं तो प्लीज़ आप पूरा सॉल्व किया कीजिए। ठीक है, और मेरे लिए नहीं अपने लिए। ठीक है, अगर आपका भला होगा तो हमारा भला ऑटोमेटिक हो जाएगा। ठीक है, तो आप अपने भले के लिए practice set को पूरा कीजिए और साथ ही साथ उन क्वेश्चंस को भी आप तैयार करते रहिए, अपने नोटबुक में लिखते रहिए और आप उसको रिवाइज़ भी करते रहिए डेली बाय डेली। ठीक है, तब जाके आपका क्या होगा, बेड़ा पार होगा और आप अच्छे नंबरों से ncl को क्रैक कर पाएंगे। ठीक है, तो इसी उम्मीद के साथ मैं आप लोगों से एक अपील और करना चाहता हूँ, एक रिक्वेस्ट है कह सकते हैं कि यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए हम लोग अब बिना लेट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, नंदा देवी कहाँ स्थित है? ठीक है, ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, राजस्थान। तो नंदा देवी दोस्तों कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है उत्तराखंड में स्थित है। ठीक है, आप लोग लिखते भी रहिएगा इन सभी प्रश्नों का उत्तर और प्रश्न, और इनको रिवाइज भी करते रहिएगा। तो चलिए, कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में। तो अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में कितनी पर्वत श्रृंखलाएं हैं? ठीक है, तो कितनी है? तो उत्तराखंड में जो है आपकी एक तो नंदा देवी हो गई, ठीक है, दूसरा है कामेत, ठीक है, क्या है? कामेत, और तीसरा है त्रिशूल, ठीक है ना, त्रिशूल है। उसके अलावा है बंदरपूंछ, ठीक है, क्या है? बंदरपूंछ। इनको आप याद रखिएगा। ठीक है, एक नंदा देवी हो गया, ठीक है, दूसरा कामेत हो गया, तीसरा त्रिशूल हो गया, चौथा बंदरपूंछ हो गया। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? कूद नृत्य कहाँ का एक प्रसिद्ध नृत्य रूप है? ठीक है, ऑप्शन है राजस्थान, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर। तो यहाँ का जो राइट आंसर है क्या है? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न है, उस महासागर का नाम बताइए जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है। ठीक है, ऑप्शन है भूमध्य सागर, लाल सागर, कैस, कैस्पियन सागर, कैरेबियन सागर। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है भूमध्य सागर। ठीक है, इसका जो अच्छा ये कौन कौन से तीन महाद्वीपों को टच करती है? तो ये एक तो हो गया अफ्रीका, ठीक है, दूसरा हो गया अपना एशिया महाद्वीप, ठीक है, एशिया हो गया, और तीसरा कौन सा हो गया, क्या हो गया? यूरोप।
ठीक है, ये तीन महाद्वीप हैं जिनको ये भूमध्य सागर टच करता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न है विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो ऑप्शन है यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका, दक्षिण अमेरिका। तो इसका जो राइट आंसर वो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ठीक है, कितना है इसका जो क्षेत्रफल है? छियासी लाख वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है केल्विन स्केल में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? ठीक है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वह कितना है? 310 के। ठीक है, और अगर डिग्री सेल्सियस में बात की जाए तो डिग्री सेल्सियस में कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। ठीक है, फॉरेनहाइट में अगर बात करें तो फॉरेनहाइट में कितना होता है? 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट। ठीक है, तो ये रहा हमारे शरीर का तापमान तीनों स्केल पे। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है विश्व हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है नॉर्मन बोरलॉग। ठीक है, ये विश्व हरित क्रांति के जनक थे। अगला प्रश्न देखते हैं, गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? तो ऑप्शन है हाइड्रोजन, आर्गन, हीलियम, ऑक्सीजन। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका हीलियम गैस भरी जाती है। ठीक है, अब प्रश्न ये उठता है कि हीलियम गैस ही क्यों भरी जाती है? तो दोस्तों हमारे वायुमंडल में जो भी गैसें हैं, ये गैस जो है हीलियम गैस, उनसे हल्की होती है और इसी वजह से गुब्बारे में हीलियम गैस भरा जाता है, जिससे क्या हो, गुब्बारा गुब्बारा जो है उड़ता रहे। ठीक है, अच्छा एक क्वेश्चन और यहाँ से उठता है कि हवाई जहाज़ के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो वहाँ पे कौन सी गैस भरी जाती है? तो उसमें भरी जाती है नाइट्रोजन गैस। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? ठीक है, ऑप्शन है सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और माल्टोज। ठीक है, तो जो सबसे मीठी शर्करा होती है वो होती है फ्रक्टोज। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? ऑप्शन है पेशी कोशिका, रुधिर कोशिका, अस्थि कोशिका, तंत्रिका कोशिका। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है तंत्रिका कोशिका है। ठीक है, ये मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका होती है, हमारी जो तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, यह है रीजनिंग से, रीजनिंग शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके किस शब्द को बनाया जा सकता है? ठीक है, तो रीजनिंग में आप देख रहे हैं कौन कौन सा यहाँ पर अल्फ़ाबेट है, आर है, ई है, ए है, S O N I N G. ठीक है, तो अब हमको देखना है कि ये जो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं तो इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो इनके अल्फ़ाबेट का प्रयोग करके बन सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आप रियल को चेक करिए, यहाँ पे देखिए एल जो है, ठीक है, पहले वाले में एल जो है रीजनिंग में कहीं पर भी एल सब एल अल्फ़ाबेट नहीं है। ठीक है, इसलिए क्या है, पहला ऑप्शन तो नहीं बन सकता है। ठीक है, अब दूसरा देखते हैं सिंह, S I N G. तो यहाँ पे देखिए रीजनिंग में एस भी है, ठीक है, आई भी है, एन भी है, जी भी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन नंबर टू है ये क्या बना रहा है, ये रीजनिंग शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके एक नया शब्द का निर्माण कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू सही है। अब बात करें अगर ऑप्शन नंबर थ्री और फोर की, तो यहाँ पे रेशन जो है, रेशन, ठीक है, तो ये भी यहाँ पे इसमें क्या है, टी जो अल्फ़ाबेट है ये रीजन में, रीजनिंग में टी नहीं है, ठीक है। S U N sun, sun में तो यू जो है यहाँ पर, यहाँ पे यू दिया हुआ है, तो यू क्या है, रीजनिंग में कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इस यानी कि ये इन ये जो तीनों है बाकी के, ठीक है, ये रीजनिंग शब्द से नहीं बन सकते हैं, ठीक है। जो सिंह है ये करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, धक्का मुक्की में कौन सा समास है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है, मैंने इससे पहले भी, पहले के वीडियो में भी इससे रिलेटेड मैंने करा रखा है। तो इस तरीके के जब भी देखने को मिल जाता है जहाँ पर क्या डैश लगा हो, जैसे धक्का मुक्की है तो बीच में डैश लगा हुआ है, ठीक है, माता पिता है, ठीक है, माता डैश पिता, तो वहाँ क्या होगा, हमेशा द्वंद्व समास होता है, ठीक है। जैसे बेटा बेटी हो गई, भाई बहन हो गए, ठीक है, तो वहाँ पे द्वंद्व समास होता है। तो यहाँ पर भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री द्वंद्व समास है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। ऑप्शन है व्योम, अंतरिक्ष, अक्ष, आसमान। तो हम देख लेते हैं पहले आकाश का पर्यायवाची शब्द कौन कौन से हैं, ठीक है। तो आकाश का जब जो पर्यायवाची शब्द होता है, एक तो व्योम है, ठीक है, ये भी आकाश का पर्यायवाची शब्द है। अंतरिक्ष भी आकाश का ही पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। अक्ष जो है, अक्ष का अर्थ होता है नयन, ठीक है। और यहाँ पर आसमान जो है, आसमान भी क्या है, आस, आकाश का ही पर्यायवाची शब्द है। तो यहाँ पर जो अक्ष जो है ये अलग है, ठीक है, क्या है, ये अलग है, यानी कि ये क्या होगा, इसके यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा अक्षी बनेगा, ठीक है। आकाश का पर्यायवाची शब्द यहाँ पर पूछा है, आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो यहाँ पे कौन सा है, अक्षी जो है आकाश के पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्न में से कपड़ा का पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कपड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, पहले देख लेते हैं कौन कौन से हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हम पर्यायवाची शब्द कौन है इसका। तो देखिए यहाँ पे पंकज है, सरोज है, नीरज है, ये सब क्या है, ये कमल के पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। यहाँ पर एक ही जो है ऑप्शन नंबर एक, ये पट, पट का मतलब होता है कपड़ा, वस्त्र, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक सही है, यानी कि कपड़े का जो पर्यायवाची शब्द है ऑप्शन नंबर एक पट है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सम्मुख का विलोम शब्द है, ठीक है। सम्मुख का मतलब किसी के सामने, ठीक है, और इसका जो विलोम शब्द होता है विमुख होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर टू जो यहाँ पे राइट है, विमुख मतलब किसी के सामने नहीं पीछे, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
आइदर you, ठीक है, स्पेस है, your brother stole my watch, या तो आप या तुम्हारे भाई, या तो आप या आपके भाई ने मेरी घड़ी चुराई है, ठीक है। तो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में क्या भरा जाएगा, यहाँ पर आ, क्या नाम, खाली स्थान पे नॉर भरा जाएगा, एन भरा जाएगा और या दैट, ठीक है। तो यहाँ पे जो सुटेबल है ऑप्शन नंबर थ्री और भरा जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या बन जाएगा, आइदर you और your brother stole my watch, ठीक है, यानी कि या तो आप या फिर आपके भाई ने मेरी घड़ी चुराई है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है मैथ से है, तीन घंटे रेशियो दिया हुआ है, ठीक है, और एक दिन का सरलतम रूप क्या होगा। तो रेशियो जब भी हम निकालते हैं दोस्तों तो क्या करते हैं, हम यूनिट को सेम उसमें कर लेते हैं, ठीक है, सेम मात्रक में कर लेते हैं, है ना। यानी कि तीन घंटे हैं तो हमें दिन को भी घंटे में कन्वर्ट कर लेते हैं या फिर घंटे को दिन में कन्वर्ट कर लेते हैं, दोनों को हमें क्या करना होगा, सेम करना होगा, ठीक है। तो हम तीन घंटा लिख लेते हैं, ठीक है, और रेशियो लगा लगा लेते हैं, और एक दिन में कितने, चौबीस घंटे होते हैं, तो हम क्या करेंगे, चौबीस घंटे लगा लेंगे, ठीक है। अब घंटे हम लिखें या ना लिखें उससे अब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब क्या करते हैं, चाहे या तो लिख लेते हैं, चलिए ये कैंसिल हो गया, ठीक है, अगर गणितीय रूप में कर रहे हैं तो। अब तीन से तीन एक कम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है, यानी कि यहाँ पर अनुपात जो बन रहा है कितने का बन रहा है, एक अनुपात आठ का बन रहा है, ठीक है, वन रेशियो एट। यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री बनेगा, वन रेशियो एट, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, ए रेशियो बी बराबर one ratio three, B ratio C बराबर टू रेशियो वन, तो ए रेशियो बी रेशियो और सी रेशियो बराबर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले क्या करेंगे, यहाँ पर इनको हम लिख लेते हैं, ठीक। अब हमें ए बी सी निकालना है तो हम क्या करेंगे, ए लगा लिया हमने, रेशियो बी रेशियो सी, ठीक है। अब हम यहाँ पे ए के सामने ए वाला वैल्यू रख देते हैं, बी के सामने बी का वैल्यू रख देते हैं। अब देखते हैं बी और सी, तो बी क्या है, दो है, ठीक है, सी यहाँ पर क्या है, एक है, यहाँ पे एक लगा लिया, ठीक है, यही तो था। अब हम देखेंगे जहाँ पे खाली स्थान है, ठीक है, यहाँ पे खाली स्थान है तो इसका लास्ट वाला डिजिट क्या है, ठीक है, तो लास्ट वाला जो है तीन है, ठीक है, तो हमने तीन लिख लिया। इसके सामने यहाँ पर दो बचा है, खाली स्थान है, तो यहाँ पे दो भर लेंगे, ठीक है। अब इनको हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, ठीक है। गुणा करते हैं तो दो एक कम दो अनुपात दो तिया छः अनुपात तीन एक कम तीन, तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा दो रेशियो छः रेशियो थ्री बन जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अच्छा, इसको हम और भी वो कर सकते हैं, ठीक है, और भी दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं इसको, बहुत ही सिंपल तरीका है वो। वो कैसे कि आपने ए का वैल्यू ए अनुपात बी बराबर वन अनुपात तीन ले लिया, ठीक है, और बी अनुपात सी बराबर दो अनुपात एक ले लिया, ठीक है। तो इस तरीके से उल्टा एन बनेगा, ठीक है, कैसे उल्टा एन बनेगा और इस तरीके से। अब इनको हम गुणा कर लेते हैं, इसमें दो एक कम दो हो जाएगा, और ये ये जो एन का जो हमने साइन लगा रखा है, ठीक है, तो ये दो तिया क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, और फिर उसके बाद ये लास्ट में आया तो तीन एक कम तीन हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल, मतलब ये आंखों आंखों में ही आप इस सवाल को हल कर सकते हो इस शॉर्ट ट्रिक से, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, दो चार बार प्रैक्टिस करेंगे एकदम से याद हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न है, दो संख्याओं का योग 36 तथा अंतर 24 है, इसमें उनमें से सबसे बड़ी संख्या का मान क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, शॉर्ट ट्रिक लगाएंगे। शॉर्ट ट्रिक क्या है, जब बड़ी संख्या का मान पूछता है तो हमें क्या करना है, दोनों दोनों जो योग और अंतर दिया हुआ है उन उनका अंतर निकाल लेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे 36 माइनस चौबीस हो जाएगा, अंतर निकाल लिए, बट्टे दो कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आया है, 12 और बट्टे दो, यानी कि अगर हम इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा आंसर, छः आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है करेक्ट है, ठीक है, छः आंसर। चलते हैं अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, गिव सिनोनिम ऑफ एबंडन, ठीक है, यानी कि इसका जो अर्थ होता है वो होता है क्या करना, त्याग करना, ठीक है, त्याग देना, ठीक है, मतलब या फिर कह सकते हो आप हार मान जाना, ठीक है, त्याग कर देना, छोड़ देना, ठीक है। तो उसको इसका जो जो सिनोनिम बनेगा क्या बनेगा, यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, give up, shorten, different, complete, ठीक है। तो यहाँ पे गिव अप का मतलब क्या होता है, वो भी होता है त्याग करना, त्याग देना, छोड़ देना, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है, ठीक है। चलिए अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, give meaning of accuse. Accuse का अर्थ होता है किसी को क्या करना, गिल्टी साबित कर देना, यानी कि दोषी, ठीक है। एक्यूज, किसी ने हत्या किया और वो क्या हो गया, दोषी करार दिया गया, एक्यूज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन आ, सही है ऑप्शन नंबर वन दोषी है, ठीक है। एक्यूज का मतलब होता है दोषी। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रथम दो शब्दों के बीच के संबंध के आधार पर अनुपस्थित शब्द का पता लगाएं, ठीक है। तो यहाँ पे वृत्त का जो संबंध है परिधि से है, ठीक है। वृत्त की परिधि निकालते कि नहीं निकालते हैं, ठीक है, और कहाँ से निकालते हैं, देखिए यह है वृत्त, ठीक है, और इसके चारों तरफ का ये वाला जो एरिया निकालते हैं हम उसको हम बोलते हैं परिधि, ठीक है। ऐसे ही वर्ग होता है, ठीक है, ये वर्ग है। अब वर्ग के चारों तरफ का अगर हमें निकालना है, ठीक है, केवल यहाँ से चले हम, यहाँ से चले, यहाँ से चले, यहाँ से चले, इसकी लंबाई मतलब कि यहाँ से चलना शुरू किए, यहाँ से चलना शुरू किए, यहाँ पे आके कितना हम लंबाई चल लिए, ये क्या कहलाएगा, परिमाप कहलाएगा, ठीक है।
तो वर्ग का जो परिमाप हो, वर्ग का जो यहाँ पे कॉम्बिनेशन बनेगा, ठीक है, यहाँ पे जो संबंध आ रहा है वो किससे आ रहा है, परिमाप से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू परिमाप है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, जेब्रा लाइन बनी होती है, ऑप्शन है मोटरसाइकिल पाथ पार के लिए, केवल कार के लिए, पैदल यात्रियों के पार पाथ के लिए, और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है दोस्तों किसके लिए बनी होती है, पैदल यात्रियों के पार पाथ के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, आरटीओ के फॉर्म बीस की उपयोगिता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है वाहन के पंजीकरण के लिए आवेदन हेतु, ठीक है। यानी कि अगर आपको गाड़ी का पंजीकरण कराना है अपने, तो आपको आरटीओ के फॉर्म ट्वेंटी को भरना पड़ेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि आपके पास एक प्रशिक्षु मोटरसाइकिल लाइसेंस है तो ऑप्शन नंबर एक, आप मोटरसाइकिल चला सकते हैं केवल एक लाइसेंसधारी के साथ। व्यस्त घंटों में आप मोटरसाइकिल नहीं चला सकते। आप अपने साथ केवल एक ही राहगीर को बैठा सकते हैं जबकि वह एक मानक प्रशिक्षक हो। आप मोटरसाइकिल 20 किलोमीटर प्रति घंटे के ऊपर गति से नहीं चला सकते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आप मोटरसाइकिल चला सकते हैं केवल एक लाइसेंसधारी के साथ में, ठीक है। पीछे लाइसेंसधारी बैठा होना चाहिए तभी आप क्या उसको गाड़ी को चला सकते हैं, ठीक है। नहीं तो ऐसे ही लेके दौड़ पड़े तो क्या होगा, चालान कट जाएगा भैया। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, यातायात के नियमों को लागू करने का दायित्व निम्नलिखित में से किस पर होता है, ठीक है। तो किस पर होता है, चालान कौन काटता है, चालान किस लिए काटा जाता है, चालान इसलिए काटा जाता है कि आप लोग डरें, आप लोग गाड़ी को ऐसे लेके ना दौड़ें, ठीक है, नियम नियम कानून का पालन करें, इसलिए चालान काटा जाता है। काटता कौन है, पुलिस वाले काटते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पुलिस वालों के ऊपर यातायात के नियमों को लागू करने का दायित्व होता है। ऑप्शन नंबर जो टू है वो करेक्ट है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी कि आपको किस तरीके से एग्जाम को फेस करना है, ठीक है, कैसे प्रश्न आएंगे, आपको कैसे उनका आंसर निकालना है, ठीक है। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ आप लोगों से इस वीडियो में विदा लेता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।